Hello friend, welcome to the channel Solution. हमारे audio pharmacological classification of drug की सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं Antianxiety Drug का क्लासिफिकेशन। इसे मैंने लिया हुआ है KD Tripathi के एट्थ एडिशन से और आपकी जानकारी के लिए इसका पेज नंबर है 493। अगर आप आज के या आज से पहले के जितने भी वीडियोस हमने इस सीरीज में अपलोड किए हैं उनका केवल audio format free of cost download करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे आपको एक लिंक मिलेगा जिसे क्लिक करके आप पूरे वीडियोस के audio format free of cost download कर सकते हैं।
This audio is uploaded by Solution Pharmacy.
आज का जो हमारा ड्रग है Antianxiety Drug, यानी कि ऐसे ड्रग जो कि एंजाइटी की प्रॉब्लम को मैनेज करने के लिए यूज किए जाते हैं, इसे हम Antianxiety Drug कहते हैं। इसके मुख्य रूप से चार मेन क्लासेस हैं। ये चार मेन क्लास कुछ इस तरीके से हैं। पहला है आपका बेंजोडायजेपिन, दूसरा है आपका एजापायरोन्स, तीसरा है आपका सेडेटिव एंटीहिस्टामिनिक और चौथा क्लास है आपका बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर कैटेगरी का ड्रग। सबसे पहले बात कर लेते हैं एग्जाम्पल का, तो वह आपका बेंजोडायजेपिन। इसके अंदर के एग्जाम्पल में मोस्टली लास्ट जो वर्ड खत्म होता है वो जेपाम से खत्म होता है, लेकिन हर बार यही नहीं होता, मोस्टली ऐसा होता है। एग्जाम्पल की बात करें तो देख लीजिए आपको दी। पहला है आपका डायाजेपाम, स्पेलिंग है डी आई ए डाया और जेपाम जेड ई पी ए एम। दूसरा ड्रग है आपका ओक्साजेपाम, तो पहले के जैसा ही है, डाया की जगह ओक्सा लगा देना है, रेस्ट जेपाम आपका सेम होगा, यानी कि O X A plus zepam Z E P A M, ये कहलाएगा आपका ओक्साजेपाम। तीसरा एग्जाम्पल है आपका लोराजेपाम, यहां पे हम ओक्सा को फिर से रिप्लेस करेंगे लोरा से, बाकी सब सेम रहेगा, L O R A lora plus zepam Z E P A M lorazepam. Next example है आपका क्लोरडाइएजेपॉक्साइड, क्लोर डाई एजेपॉक्साइड, स्पेलिंग टूटेगी ऐसे, chlor C H L O R chlor dia D I A और zepoxide Z E P O X I D E, chlor diazepoxide.
This audio is uploaded by Solution Pharmacy.
Next example है आपका alprazolam, alpra A L P R A alpra और जोड़ देंगे जोलम जेड ओ एल ए एम, ये कहलाएगा आपका एल्प्राजोलम। नेक्स्ट एग्जांपल है आपका clonazepam, clona C L O N A clona और जेपाम जेड ई पी ए एम, एक साथ बोलेंगे तो यही कहलाएगा आपका क्लोनाजेपाम। दूसरा जो मेन क्लास था आपका वो है एजापायरोन्स और इसके अंदर का एग्जांपल है buspirone, B U S P I R O N E buspirone. Next example है आपका जेपीरोन, G E P I J P और रोन आर ओ एन ई, ये कहलाएगा आपका जे पी रोन। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका ispapirone, ispa I S P A ispa plus pirone P I R O N E ispapirone. Next main class है आपका सेडेटिव एंटीहिस्टामिनिक ड्रग और इसके अंदर का एग्जांपल है hydroxyzine, hydroxy H Y D R O X Y hydroxy plus zine Z I N E, ये कहलाएंगे हाइड्रोक्सीजिन। और आखिरी क्लास है आपका बीटा एड्रेनर्जिक रिसेप्टर ब्लॉकर, या शॉर्ट में इसे हम बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर या फिर अल्ट्रा शॉर्ट में इसे बीटा ब्लॉकर भी बोलते हैं। और इसके अंदर का एग्जाम्पल है propranolol, propranolol P R O pro और पी आर ए प्रा प्लस एन ओ एल नोलोल, यानी कि प्रोप्रानोलोल। तो ये था हमारा आज का क्लासिफिकेशन जिसमें हमने बात किया Antianxiety Drugs के बारे में। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के ऑडियो सेक्शन को डाउनलोड करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे आपको आज से पहले के जितने भी वीडियोस हमने अपलोड किए हैं उन सबका ऑडियो फॉर्मेट का डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, नाम के साथ, सीक्वेंस के साथ। आप चाहें तो सारे के सारे डाउनलोड कर सकते हैं, मोबाइल पे सेव कर सकते हैं, दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं और अपने क्लासिफिकेशन को रिकॉल करने के लिए जहां भी आप फ्री रहें हेडफोन के साथ ऐसे सुन करके इसे रिकॉल कर सकते हैं। Thank you, take care.